हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बना रही हूँ राजमा, वो भी अपनी बेटी के दोस्तों के डिमांड पर। जब बना ही रही हूँ राजमा तो सोची क्यों ना रेसिपी आप सभी के साथ शेयर करूँ। राजमा को सबसे पहले भिगोना पड़ता है तो यहाँ मैं रात को ही राजमा भिगोने के लिए रख दी थी एक बड़े बाउल में। 500 ग्राम राजमा डालने के बाद इसमें डबल पानी ऐड कर दूँगी और रात भर सोक करने के लिए छोड़ दूँगी। यदि आप रात भर नहीं छोड़ सकते तो पाँच से छः घंटे के लिए इसे छोड़ना ही पड़ता है, भिगो कर रखना ही पड़ता है ताकि ये अच्छी तरह से फूल जाए। तो यहाँ मैं रात भर छोड़ने के बाद देखिए दिन में कुछ इस तरह से ये फूल कर हो गया है। कलर भी आप देख सकते हैं लाइट हो गया है। अब इस राजमा को बॉईल कर लेंगे। तो कुकर में सारे राजमा को डालने के बाद इसमें फ्लेवर के लिए मैं कुछ खड़े मसाले ऐड कर रही हूँ, जिसमें दालचीनी, तेज़पत्ता, लौंग और छोटी इलायची है। अब इसमें पानी डाल दूँगी, साथ ही इसमें स्वाद अनुसार नमक भी ऐड कर देंगे। नमक डालते ही इसे मिक्स कर लेंगे ताकि नमक अच्छे से घुल जाए। उसके बाद कुकर का ढक्कन लगा दूँगी। मैं इसमें तीन से चार सीटी लगाई हूँ और ये अच्छी तरह से बॉईल हो गया है। गैस का फ्लेम मैं मीडियम में रखी थी। जब कुकर से सारा प्रेशर निकल जाए ना, उसके बाद ही ढक्कन खोलेंगे। राजमा को आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी तरह से बॉईल हो गया है। मैं एक प्रेस करके दिखा रही हूँ, ये आसानी से दब जा रहा है, आसानी से प्रेस हो जा रहा है। तो इस तरह से राजमा को बॉईल करें। अब इसमें जितने भी खड़े मसाले डाली थी ना, तो हो सके जितना सारा हटा लेंगे। राजमा के बॉईल होते ही अब इसकी ग्रेवी की तैयारी कर लेती हूँ। तो यहाँ मैं दो बड़े साइज़ के प्याज को इस तरह लंबे स्लाइसेस में चॉप कर ले रही हूँ। मैं ना सोची ही नहीं थी कि मेरे बेटी के दोस्तों को इतनी पसंद आएगी मेरे हाथ की राजमा कि दूसरे बार भी उन्होंने राजमा खाने की डिमांड की। ये राजमा इतनी टेस्टी क्यों बनी थी मालूम? क्योंकि मैं मार्केट वाले किसी भी पैकेट वाले मसाले का इस्तेमाल ही नहीं की, फ्रेश मसाले का इस्तेमाल की हूँ। तो सारे मसाले को पीस लेती हूँ। तो यहाँ मैं तीन टेबलस्पून धनिया, दो टेबलस्पून जीरा, वन एंड हाफ टेबल स्पून काली मिर्च। सारे मसाले को जब पीस कर डालते हैं ना तो स्वाद दुगना हो जाता है। साथ ही यहाँ मैं चार से पाँच लाल सूखी हुई मिर्च का भी इस्तेमाल कर रही हूँ। अब लहसुन डाली हूँ दस से बारह कली। साथ ही यहाँ मैं दो इंच अदरक के टुकड़े को भी पीस लूँगी।
अब इस मसाले में डालूँगी हाफ़ कप पानी ताकि इसका बारीक पेस्ट तैयार हो सके आसानी से। तो अब चलते हैं इसे पीस कर रेडी कर लेते हैं इन मसालों को। लीजिए, घर के फ्रेश मसाले बिल्कुल तैयार हैं राजमा में जाने के लिए। और देखिए, इसका टेक्सचर कुछ इस तरह का होना चाहिए, बिल्कुल स्मूथ, बारीक। ग्रेवी बनाने की पूरी तैयारी हो चुकी है तो कढ़ाई में डालेंगे सरसों का तेल। सरसों के तेल में ही बनाएँ क्योंकि बहुत टेस्टी लगता है इससे राजमा। तो यहाँ मैं तीन टेबल स्पून तेल डालने के बाद अच्छे से गर्म कर ली हूँ। उसके बाद इसमें डाली हूँ एक चम्मच जीरा और दो से तीन हरी मिर्च बीच से कटी हुई, साथ ही हींग डाली हूँ। और जब ये जीरा लाल हो जाए उसके बाद इसमें प्याज ऐड कर दी हूँ, जो प्याज काट कर रखी थी। प्याज को बीच बीच में चलाते हुए गोल्डन ब्राउन कलर आने तक इसे भून लेना है। प्याज जल्दी से भून जाए उसके लिए गैस का फ्लेम हाई टू मीडियम पे रखकर भूने। फटाफट से प्याज का कलर इस तरह गोल्डन कलर आ जाता है। तो अब जो मसाले फ्रेश पीस कर रखी थी ना, इसी टाइम पे डाल देना है जब प्याज का कलर गोल्डन हो जाए उसके बाद। सूखे मसाले में मैं हाफ़ टेबल स्पून हल्दी पाउडर और half table spoon red chilli powder add की हूँ। ये रेड चिली तीखा नहीं है, ये कलर के लिए डाली हूँ। इससे राजमा का कलर बहुत ही अच्छा आता है। अब हल्दी और मिर्च को भी अच्छी तरह से भून लूँगी। मसाले डालने के बाद ना गैस का फ्लेम मीडियम में रख दी थी और उसके बाद इसकी भुनाई की हूँ। तो पाँच से सात मिनट भुनने के बाद मसालों की भुनाई अच्छी तरह से हो चुकी है। तो अब बारी है इसमें टमाटर डालने की। तो टमाटर को भी पीस कर मैं डाल रही हूँ और उसी जार में मैं टमाटर डाली हूँ जिसमें मसाले पीसी थी। तो यहाँ मैं तीन छोटे साइज़ के टमाटर को ऐड की हूँ। उसके साथ ही एक हरी मिर्च भी डाल रही हूँ। मैं आमचूर पाउडर का इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ, मैं अभी फ्रेश कच्चे आम का इस्तेमाल कर रही हूँ। यदि आपके पास कच्चे आम ना हो तो आमचूर पाउडर ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ मैं दो इंच कच्चे आम को भी पीस लूँगी। टमाटर भी मसाले में जाने के लिए बिल्कुल तैयार है। तो यहाँ मैं एक बार मसाले को चेक कर लेती हूँ। इसकी भुनाई बहुत ही अच्छी हो गई है और खुशबू भी बहुत ही अच्छा तरह से आ रहा है। तो बस अब इसी टाइम पे ये जो टमाटर आम को पीस कर रखी थी ना, इसे डाल देना है। क्या आपको राजमा पसंद है? यदि पसंद है तो इस ट्रिक से बनाएँ, बहुत ही टेस्टी लगती है। साथ ही इसमें स्वाद अनुसार नमक भी ऐड करेंगे। नमक बॉईल करते वक्त भी डाली थी, इसलिए ध्यान से डालेंगे। टमाटर को भी अच्छी तरह से मसालों में भून लेना है। कुछ देर के लिए दो से तीन मिनट के लिए ही भूनूँगी फिर से। जब मसाले अच्छे से भून जाए तो इसे कवर करके पकाएँगे। तो यहाँ मैं ढक्कन लगा दी हूँ और गैस का फ्लेम कर दी हूँ लो पे। और लो फ्लेम पे पाँच से सात मिनट के लिए इसे पकाई हूँ। लीड हटाने के बाद आप देख सकते हैं मसाले ने तेल छोड़ दिया है तो मसाले बहुत अच्छे से पक चुका है। इसे एक बार फिर से मिक्स करना है और चेक कर लेना है कहीं मसाला चिपका तो नहीं है। तो मसाला बिल्कुल भी चिपका नहीं है तो इस टाइम पे डाल दूँगी एक चम्मच कसूरी मेथी। तो इस तरह हाथ से क्रश करके डालेंगे। अब कसूरी मेथी को भी मसालों में अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। और इस टाइम पे डाल दूँगी ये boiledrajma. सारा का सारा मसाले में डालने के बाद अच्छी तरह से मसाले में मिक्स कर लेंगे। राजमा आपको किस चीज़ के साथ ज़्यादा पसंद है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मुझे तो ये चावल के साथ बहुत ही टेस्टी लगता है तो मैं चावल ही बनाई थी। मिक्स होते ही अब इसमें ज़रूरत के हिसाब से पानी डालेंगे। तो यहाँ मैं भर कर एक गिलास पानी ऐड की थी, साथ ही वन फोर्थ चम्मच गरम मसाला पाउडर और वन फोर्थ चम्मच काली मिर्च का पाउडर भी ऐड की थी। अब चिल्ली को इस तरह लंबे लंबे स्लाइसेस में भी काट कर डाली थी और सभी को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। गैस का फ्लेम हाई पे रखकर तो इसे एक उबाल आने तक बॉईल करेंगे, कवर कर देंगे ताकि जल्दी से बॉईल हो सके। उबाल आ चुकी है, ढक्कन हटा लेंगे और उसके बाद डालेंगे इसमें फ्रेश कटे हुए हरे धनिए के पत्ते। इससे स्वाद बहुत ही अच्छा लगता है। इसे मिक्स कर लें और ये खाने के लिए बिल्कुल तैयार है तो इसे गर्मा गर्म परोसें। लीजिए, ये राजमा बिल्कुल तैयार है, घर के फ्रेश मसाले से बने। बहुत ही टेस्टी बनी थी, आप भी ज़रूर ट्राई करें। यदि ये वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें फ्रेंड एंड फैमिली के साथ एंड बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। कमेंट में ज़रूर बताइएगा मेरी रेसिपी आप सभी को कैसी लगती है। वीडियो को लास्ट तक देखने का आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। अब मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखें। ये ना प्लेन बॉयल्ड राइस के साथ भी बहुत टेस्टी लगती है, लेकिन मैं बनाई थी काजू राइस, इसके साथ तो ज़बरदस्त लग रही थी। आप चाहे तो रोटी, पूड़ी, पराठा के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं।